Shiv Puran हिंदू धर्म के 18 प्रमुख पुराणों में से एक है। यह एक संस्कृत पाठ है जो मुख्य रूप से हिंदू भगवान शिव और देवी पार्वती के इर्द गिर्द घूमता है, लेकिन सभी देवताओं का संदर्भ देता है और उनका सम्मान करता है। Shiv Puran का दावा है कि इसमें एक बार बारह संहिताओं, पुस्तकों में निर्धारित एक लाख छंद शामिल थे। हालांकि पुराण में यह भी कहा गया है कि रोमहर्षण को पढ़ाए जाने से पहले इसे ऋषि व्यास द्वारा संक्षिप्त किया गया था। Shiv Puran में शिवकेंद्रित ब्रह्मांड विज्ञान, पौराणिक कथाओं, देवताओं के बीच संबंध, नैतिकता, योग, तीर्थ, तीर्थ स्थल, भक्ति, नदियां और भूगोल और अन्य विषयों के अध्याय शामिल हैं। यह पाठ दूसरी सहस्राब्दी ईस्वी की शुरुआत में शैववाद के पीछे विभिन्न प्रकारों और धर्मशास्त्र पर ऐतिहासिक जानकारी का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। Shiv Puran के सबसे पुराने जीवित अध्यायों में महत्वपूर्ण अद्वैत वेदांत दर्शन है, जो भक्ति के आस्तिक तत्वों के साथ मिश्रित है। 19वीं और 20वीं शताब्दी में वायु पुराण को कभी-कभी Shiv Puran का नाम दिया गया और कभी-कभी संपूर्ण Shiv Puran के एक भाग के रूप में प्रस्तावित किया गया। यहाँ Shiv Puran का सारांश दिया गया है। पहली पुस्तक विद्येश्वर संहिता, ब्रह्मांड की रचना, भगवान की प्रकृति और शिव के विभिन्न रूपों से संबंधित है। दूसरी पुस्तक रुद्र संहिता, शिव की शक्ति और व्यक्तित्व के विभिन्न पहलुओं का वर्णन करती है। तीसरी पुस्तक वैनायक संहिता, हाथी के सिर वाले देवता गणेश की कहानी बताती है। चौथी पुस्तक उमा संहिता, शिव की पत्नी पार्वती की कहानी बताती है। पांचवी पुस्तक मातृ संहिता, हिंदू धर्म की विभिन्न देवी देवताओं का वर्णन करती है। छठी पुस्तक रुद्रिकादशा संहिता, शिव के ग्यारह भजनों का संग्रह है। सातवीं पुस्तक कैलासा संहिता, शिव के घर कैलासा पर्वत का वर्णन करती है। आठवीं पुस्तक शतरुद्र संहिता, शिव के एक सौ भजनों का संग्रह है। नौवीं पुस्तक सहस्रकोटिरुद्र संहिता, शिव के एक लाख भजनों का संग्रह है। दसवीं पुस्तक कोटिरुद्र संहिता, शिव के एक सौ मिलियन भजनों का संग्रह है। ग्यारहवीं पुस्तक वायव्य संहिता, हवा और हवा के विभिन्न रूपों का वर्णन करती है। बारहवीं पुस्तक धर्म संहिता, नैतिकता, धर्म और मोक्ष मुक्ति के विभिन्न मार्गों से संबंधित है। Shiv Puran एक विशाल और जटिल ग्रंथ है जिसमें हिंदू धर्म के बारे में प्रचुर मात्रा में जानकारी शामिल है। यह उन लोगों के लिए एक मूल्यवान संसाधन है जो शिव, पार्वती और शैव परंपरा के बारे में अधिक जानना चाहते हैं। यहाँ Shiv Puran की कुछ महत्वपूर्ण शिक्षाएं दी गई हैं। शिव सर्वोच्च वास्तविकता हैं, समस्त सृष्टि का स्रोत हैं। शिव अंतर्यामी और पारलौकिक दोनों हैं, संसार में और उससे परे भी विद्यमान हैं। शिव प्रेम, करुणा और शक्ति के अवतार हैं। शिव बुराई का नाश करने वाले और धर्मियों के रक्षक हैं। मोक्ष मुक्ति का मार्ग शिव की भक्ति के माध्यम से है। Shiv Puran एक शक्तिशाली और प्रेरक पाठ है जो हमें भगवान के स्वरूप और मुक्ति प्राप्त करने के तरीके को समझने में मदद कर सकता है। यह आध्यात्मिक ज्ञान चाहने वाले किसी भी व्यक्ति के लिए एक मूल्यवान संसाधन है।